असम में गौस संरक्षक अधिनियम लागू हो गया है लेकिन असम के कई हिस्सों में इस कानून का अभी भी कोई असर नहीं दिख रहा है काल विश्वनात जिले के इटाखोला बाजार में गाए कई गाणियों में लोडिंग करती हुई दिखाई दे रही है पल्स 24 ने उसके विश्वनात जिले के हमारे पत्रकार ने तुरंत इटाखोला पलस स्टेशन के अधिकारी को सुचित किया लेकिन उस पलस अधिकारी ने विश्वे को अहवेलित किया तब हमारे पत्रकार ने तुरंद वश्वनात जिले के एसपी महोधिया को फोन कर मामले की जानकारी दी एसपी महोधिया ने ततकाल पोलिस बलभेज कर पश्व बाजार को तोड़ कर बाजार से कई जुड़े लोगों को पुस्ताज के लिए बुलाया और गायों की अवे ट्रांसपोर्टिंग ना करने की चेताव ने दी